हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel update by Nk पर। मित्रों, डिस्कस कर रहे थे इंग्लिश की शिक्षण विधियों को लेकर और हमारा टॉपिक चल रहा था इवैल्यूएशन। इसका एक अंतिम पार्ट बचा था जिसका नाम है टूल्स एंड टेक्निक्स। आज के वीडियो में हम यही पढ़ेंगे और पढ़ेंगे उतना ही जितना हो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट। जो नए विद्यार्थी जुड़े हैं उनको मैं बता दूं कि अगर आपको englishpadagogyclass चाहिए तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, यहाँ पर आपको नीचे मिल जाएगी Reet level 2 complete englishpadagogyclass। सारी क्लासें आपको अवेलेबल है, आप देख सकते हैं वीडियो के प्लेलिस्ट में, चैनल के प्लेलिस्ट में, ठीक है। तो सब टूल्स एंड टेक्निक्स का मतलब होता है मूल्यांकन की तकनीक या प्रविधि। दो तरह से हम बच्चे को इवैल्यूएट कर सकते हैं। पहला होता है आपका क्वालिटेटिव टेक्निक्स, दूसरा होता है क्वांटिटेटिव टेक्निक्स। इस टॉपिक में से क्वेश्चन पहला यही पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा क्वांटिटेटिव टेक्निक्स का एग्जाम्पल है, निम्न में से कौन सा क्वांटिटेटिव टेक्निक्स का एग्जाम्पल नहीं है। तो आपको पता होना चाहिए कि क्वांटिटेटिव टेक्निक्स संख्यात्मक होती है, मात्रात्मक होती है। इसमें अगर बच्चे को पढ़ना है तो वो नंबर के बेस पे पढ़ा जाएगा, ठीक है, टेस्ट लेके पढ़ सकते हैं। और क्वालिटेटिव टेक्निक्स अलग तरह की टेक्निक्स है, इसमें गुणात्मक होती है, ठीक है। अब मैं आपको कुछ यहाँ पे बता देता हूँ कि क्वालिटेटिव टेक्निक्स में किस तरह की टेक्निक्स आती हैं, ठीक है। सबसे पहले इसमें आती है ऑब्जर्वेशन, दूसरा आता है रेटिंग स्केल, तीसरा आता है क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड, चौथा आता है क्वेश्चनियर। आपको अगर प्रश्न एग्जाम में पूछ लिया जाए कि क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड किस तरह की टेक्निक्स है तो आप बताएंगे क्वालिटेटिव टेक्निक्स, ठीक है। ऑब्जर्वेशन यानी निरीक्षण, यानी बच्चे के बारे में निरीक्षण करके, ऑब्जर्व करके हम बच्चे के बारे में राय बना सकते हैं कि ये बच्चे के बिहेवियर ऐसा है। और जिस प्रकार से जैसे ये ऑन the spot होती है, ऑब्जर्वेशन नाम की टेक्निक्स क्या होती है, ऑन the spot होती है, इसमें हम पूर्व निर्धारित जो लक्ष्य होते हैं वो काम नहीं आते। तो अब अगर आपसे ये प्रश्न पूछ लिया जाए कि ऑब्जर्वेशन नाम की टेक्निक्स कौन सी है तो आप बताएंगे क्वालिटेटिव टेक्निक्स, ठीक है, पहली चीज़। दूसरा आता है रेटिंग स्केल। जैसे पांच बालक हैं, पांचों बालकों के आपको बिहेवियर को पढ़ना है तो आपने एक रेटिंग स्केल बना रखा है, कोई क्राइटेरिया या मापदंड बना रखा है जिसमें से कोई अच्छा लड़का है उसको 10 में से 9 दे रखे हैं और कोई बुरा है तो उसको 5। इस आधार पे आप बच्चे को पढ़ रहे हैं, रेटिंग के आधार पे बच्चे को पढ़ रहे हैं, तो वो आपका कौन सी टेक्निक्स का एग्जाम्पल होगा, क्वालिटेटिव टेक्निक्स का उदाहरण होगा। हालांकि ये जो दोनों हैं क्वालिटेटिव और क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड, इनका आधार क्या होता है, ऑब्जर्वेशन ही होता है, ठीक है। एक होता है आपका क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड, ये स्कूल के बेस पे एक रिकॉर्ड होता है जिसमें टीचर क्या करता है, अलग टीचरों से बातचीत करके बच्चे के बारे में एक रिकॉर्ड तैयार करता है, रिकॉर्ड मेंटेन करता है, जिसमें उस बच्चे की सारी चीज़ें लिखी होती हैं। जैसे कोई बच्चे ने अगर गलती भी की है जो उसको नहीं करनी चाहिए वो भी उसमें समाहित होती हैं, और ज़रूरत पड़ने पर वो घर वालों के साथ भी, पेरेंट्स के साथ भी शेयर की जाती हैं, वरना तो वो स्कूल के रिकॉर्ड तक ही रहती हैं। तो आपसे पूछ लिया जाए कि क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड किस तरह की टेक्निक्स है तो आप बताएंगे क्वालिटेटिव टेक्निक्स। इसमें टीचर को आसानी होती है, जैसे नया कोई क्लास टीचर प्रवेश करता है तो वो इस रिकॉर्ड को पढ़ के बच्चे के बारे में पूर्व राय बना सकता है कि इस बच्चे का इस प्रकार से बिहेवियर रहा है, तो उसे उसी अकॉर्डिंग उसको फेस करता है, ठीक है। तो ये भी एक क्वालिटेटिव टेक्निक का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चनियर। अब बच्चा प्रत्येक बात टीचर के साथ शेयर नहीं कर पाता और तो उसकी कमजोरी को जानने के लिए टीचर क्या करता है, एक प्रश्नावली तैयार करता है कि बच्चे को कितने घंटे पढ़ते हैं क्लास में, घर पे कौन पढ़ता है और कौन पढ़ाता है, और टीवी कितने घंटे देखता है, खेलता कितना है, इस प्रकार से एक प्रश्नावली तैयार करता है और उसके बारे में वो जैसे बच्चे के बारे में लिखित रूप में जान के और उसके बारे में भी टीचर राय बना सकता है, उसकी कमजोरियों को पता कर सकता है। तो वो भी आपकी क्वालिटेटिव टेक्निक्स के अंतर्गत आती है, ठीक है। तो ये चार मुख्यतः टेक्निक्स हैं जो आपकी क्वालिटेटिव टेक्निक्स है। इसमें से एग्जाम में बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं और इंटरव्यू है वो भी इसमें में है, और भी आपके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बच गए हैं उनके हम डिटेल से एक बार एक और वीडियो ले लेंगे, उसमें आपको बता देंगे, ठीक है। बाकी ये तो आपको ध्यान में ही होने चाहिए। नेक्स्ट आपका क्वांटिटेटिव टेक्निक्स, इसमें तीन तरह की टेक्निक आती है, एक आपका ओरल टेक्निक, दूसरा आपका रिटन टेक्निक और तीसरा आता है प्रैक्टिकल टेक्निक। इसमें जो है बच्चे को अगर जानना है तो उसको रेटिंग टेस्ट के आधार पे या नंबर के आधार पे इसको टेस्ट किया जाता है। जैसे ओरल टेक्निक्स है तो फेस टू फेस हम मौखिक रूप से बच्चे के बारे में पूछ करके नंबर देते हैं तो वो आपका ओरल टेक्निक में आता है। रिटन टेक्स्ट से इसमें टेस्ट लिए जाते हैं। और नेक्स्ट है आपका प्रैक्टिकल टेक्निक, ये आपके लेब में, लेब के अंतर्गत आता है, बच्चे के बारे में प्रैक्टिकल करवा के और उसको जाना जाता है। तो ये तो साइंस के विद्यार्थियों के लिए होता है। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका रिटन टेक्निक, इसमें से एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं और जो भाषा का टेस्ट लिया जाता है उसको बोलते हैं एलपीटी, लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट, आपको थोड़ा सा ध्यान में होना चाहिए। रिटन टेस्ट दो तरह से होता है, एक होता है ऑब्जेक्टिव टेस्ट, एक होता है आपका सब्जेक्टिव टेस्ट, ठीक है। अब साहब सब्जेक्टिव टेस्ट तो व्यक्तिपरक होता है, व्यक्तिपरक होता है, व्यक्ति की राय इसमें काम करती है। ऑब्जेक्टिव टेस्ट तीन तरह से होता है, ठीक है। पहला होता है रिकॉग्नाइज टेस्ट टाइप टेस्ट, यानी एमसीक्यू क्वेश्चन वाले, ठीक है, पहचान वाले, रिकॉग्नाइज का मतलब होता है पहचान करना। दूसरा होता है रिकॉल टाइप क्वेश्चन, ये मेमोरी बेस होता है, बच्चे की मेमोरी कितनी है, बच्चे को याद कितना आ रहा है कि नहीं आ रहा है, इस प्रकार से ये रिकॉल टाइप क्वेश्चन। तो आपसे ये प्रश्न भी पूछा सकता है, जा सकता है कि रिकॉल टाइप का टेस्ट जो क्वेश्चन होता है वो ऑब्जेक्टिव होता है या सब्जेक्टिव, तो आप बताएंगे ऑब्जेक्टिव टेस्ट होता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका वेरी शॉर्ट टाइप आंसर, यानी कोई उत्तर है उसको एक शब्द में आंसर देना है तो वो आपका वेरी शॉर्ट टाइप आंसर भी आपका ऑब्जेक्टिव टेस्ट होता है। ये ज़रूरी नहीं है कि ऑब्जेक्टिव टेस्ट में आपके सारे एमसीक्यू ही प्रश्न हो, ठीक है। ये वेरी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन भी आपके ऑब्जेक्टिव टेस्ट में आते हैं। अब कुछ इस, इनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पीछे के रीट एग्जाम में पूछे गए उन पर डिस्कस कर लेते हैं। जैसे हम multiple choice question, multiple choice question क्या है, रिड्यूस सब्जेक्टिविटी। पहला है आपका रिड्यूस सब्जेक्टिविटी, यानी सब्जेक्टिविटी होती है उसको घटाता है कौन सा, एमसीक्यू क्वेश्चन। दूसरा है इंक्रीज सब्जेक्टिविटी, क्या सब्जेक्टिविटी को बढ़ाता है एमसीक्यू क्वेश्चन। तीसरा है essay type answer, essay type answer मिलते हैं क्या। और चौथा है allow student to choose multiple multiple option, यानी जो बच्चे हैं वो एक से अधिक आंसर दे सकते हैं। तो इस प्रकार से इस, इस प्रश्न का आंसर क्या होगा, इसमें होगा आपका ऑप्शन एक होगा रिड्यूस सब्जेक्टिविटी, जो सब्जेक्टिविटी होती है उसको घटाते हैं, कौन से प्रश्न, एमसीक्यू क्वेश्चन। तो ए, ए ऑप्शन इसका सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिकॉल टाइप test is test यानी रिकॉल टाइप का टेस्ट है वो कौन सा है, किस पे बेस है? तो ये इमेजिनेशन है, ये स्पीड है, या मेमोरी है, या अंडरस्टैंडिंग। तो आप बताएंगे इसका उत्तर क्या होगा, सी होगा, मेमोरी बेस है। रिकॉल टाइप क्वेश्चन कौन से होते हैं, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन। तीसरा इसमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि which of the following is not qualitative techniques. ये यहाँ पे आपको ध्यान में पढ़ना है कौन सी टेक्निक्स पूछ रहा है, तो क्वालिटेटिव टेक्निक्स नहीं है। तो ऑब्जर्वेशन नाम की टेक्निक्स क्या है, क्वालिटेटिव टेक्निक है, बिल्कुल है। रेटिंग स्केल भी है, रिटन टेक्स्ट ये क्वालिटेटिव टेक्निक नहीं है, ये क्वांटिटेटिव टेक्निक है। क्वेश्चन ये, ये, ये क्वालिटेटिव। तो इस प्रश्न का सही उत्तर आपका सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। ये प्रश्न आपको कमेंट में करके जाना है कि test measure language skill naturally, यानी भाषा को जो मौखिक रूप से मेजर कर सकता है वो इनमें से चारों में से कौन सा होगा। ये आपको वीडियो के अंत में कमेंट करके जाना है। बाकी इस टॉपिक में से आपको ज़्यादा कुछ तैयार करने की आवश्यकता नहीं है, थोड़ा थोड़ा आपको बस बेसिक आपको पता होना चाहिए कि किस प्रकार से कौन सी क्वालिटेटिव टेक्निक है, कौन सी आपकी क्वांटिटेटिव टेक्निक, आपका क्वेश्चन आराम से निकल जाएगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो दिल से लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं और वीडियो चाहने के लिए आपको सब्सक्राइब करना होगा, बेल आइकन भी प्रेस करना होगा ताकि वीडियो पल पल के अपडेट आपको मिलते रहें। पुराने पेपर हैं वो आपको भी जल्द से जल्द आपको करवाए जाएंगे, ठीक है दोस्तों। आज के वीडियो में इतना ही। Thanks, bye bye, take care.